कैसे हो दोस्तों मेरा नाम है अरुन प्रपुदेश है और आप देख रहे हैं ट्रैकिन टेक जी हाँ 2017 का साल खतम हो गया है नियरली दस दिन बाकी है 2018 आने वाला है और बहुत सारे नए नए बड़े बड़े अच्छे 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 फ्लैक्शिप स्मार्पोन लाने वाला है इस वीडियो में मैं आपको 10 ऐसे स्मार्पोन बताऊंगा जो सभी लोग बहुत इगरली अवेट कर रहे हैं यह यह फ्लैक्शिप लेवल के स्म स्मार्पोन है और सब का ध्यान उसी के पास है वाट सारे लोग रुके हुए भी है क्योंकि आप 2017 के स्मार्पोन खतम हो गए अब 2018 के पास आमें देखना चाहिए इस वीडियो में मैं वो 10 स्मार्पोन आपको बताऊंगा तो आप यह वीडियो देख परेंगे आगे बढ़ एस सून एस जैनुवरी में लाँच होने वाला है LG G7 जी हां LG G6 का सक्सेसर और हो सकता है कि शायद यह सबसे पहला स्मार्पोन हो Qualcomm Snapdragon 845 प्रोसेसर पे जी हां कन्फोर्म नहीं है लेकिन LG G7 आएगा 845 पे दूसरी बात आपको तो मालूम है LG के जो फोन्स होते हैं बड़ी ह बहुत ही जल्दी लाँच होने वाला है Nokia 9 जी हां यह दूसरा स्मार्टफोन है अगेन अगले एक महीन है मतलब या तो जैन या फिर अर्ली फैब में लाँच होने वाला है हमने डिटेल्ड वीडियो किया है Nokia 9 के बारे में सब रूमर स्पेसिकेशन के बारे में आप देख स हुए और वो है Galaxy S9 Samsung Galaxy S9 और S9 Plus तो S9 Plus में dual cameras होने वाले S9 में भी लोग सोच रहेते dual cameras होंगे लेकिन नहीं है हमने इसके बारे में भी एक डिटेल्ड वीडियो बनाया हुआ है सब leaks rumors सब renders 3D renders भी है तो proper आपको पता किल जाता है S9 और S9 Plus कैसा है तो यह भी एक बहुत ही सबसे ज़्यादा weight कर रहा हो और बहुत सारे हमारे जो viewers है जो subscribers है वो भी weight कर रहे है और वो है OnePlus 6 जी हाँ OnePlus 6 भी 845 Qualcomm Snapdragon processor पे होने वाला है 8 GB RAM तो लिखे ही रखी है शायद उसके ओपर 12 या 16 GB RAM हो सकती है पता नहीं लेकिन बहुत सारी अभी तक OnePlus 6 का कोई rumor कोई भी specification आये नही है with some great specifications top of the line specification तो उसके लिए हम रुके हुए है और वो कब आने वाला है first quarter of 2018 मतलब March तक आएगा definite नहीं है लेकिन आने की अपेक्षा है दोस्तों पाच्वा फोन है Mi 7 ये मुझे पता नहीं इंडिया में लाँच हो गा है ये मी 6 तो लाँच हुआ नहीं 2017 खतम भी हो गया लेकिन Mi 7 लाँच होगा around March April अगले 2-3 महने में ही लाँच होने वाला है ये Qualcomm ने confirm किया कि ये फोन होगा जिसके उपर 845 प्रोसेसर ये जबर्दस स्पेसिफिकेशन होंगे मैं तो आपको सीधा कह दू 845 प्रोसेसर 8GB RAM क्रीम भी इसकी 2K होगी Full HD का अभी 2017 में जमाना चला गया तो 2K स्क्रीन होगी 5 या 5.5 इंच का ये फोन होगा दूसरी बात Mi 7 के बार में ये value for money भी होने वाला है जैसे OnePlus 6 है वैसे Mi 7 भी Yes Mi Mix 2 पहले Mi Mix था फिर Mi Mix 2 आया और 2018 में आएगा Mi Mix 3 अभी क्या होने वाला है Mi Mix 2 में नीचे के जो bezels से पतले थे शायद this will be the first completely bezel-less phone मतलब ऊपर नहीं नीचे नहीं बाजू को नहीं ये बाजू नहीं वो बाजू नहीं किसी भी बाजू को आपको सिर्फ स्क्रीन मिलेगी औ और इसका जो screen to body ratio होगा वो nearly 100% होगा ऐसी मैं अपेक्षा कर रहा हूँ या फिर ऐसे मैं ख्वाब देख रहा हूँ एक्षुली मुझे पता नहीं लेकिन ये एक जो फोन है बहुत सारे लोग अपनी नजरे तान के बैठे हुए कि वाई कब आएगा लेकिन ये आने वाला है mid 2018 में around June के करी तो टाइम है उसको लेकिन Mi Mix 3 जबरदस फोन होने वाला है दोस्तों ये जो सात्वा फोन है ये इसके चर्चे बहुत सालों से चल रहे है और ये एक टोटली डिफरेंट फोन होने वाला है ये रूमर्स ही है पता नहीं एक्चुली आएगा क्या नहीं लेकिन बहुत सारे लोग बोल रहे है कि सैमसंग लांच करेगा Note X जो एक बेंड बेंडेबल फोन आप ऐसा उसको ऐसा फोल कर सकेंगे रख सकेंगे ओपन कर सकेंगे बहुत मजा आएगा ये बहुत मैं एक्साइटेड हूं Note X के लिए क्या आप एक्साइटेड है क्योंकि अभी तक स्पेसिफिकेशिकेश्यों कुछ नहीं ये भी नहीं मालू में PC series के phone है P11 और ये जो है शायद आएगा triple cameras at the back के साथ पहला phone होगा शायद जो आएगा triple cameras के साथ और ज्यादा time नहीं रुखना पड़ेगा शायद वो MWC 2018 जो Feb के end में होने वाला है उसी में शायद announce हो जाए Huawei का PC series P11 शायद होगा पता नहीं पट ये भी phone मैं बहुत ही excitedly वेटी वो कि बाई कब आने वाला है triple lens वो क्या करेगा एक distance measure करेगा एक bokeh करेगा एक आपका portrait लेगा पता नहीं तो दोस्तों ये जो phone होगा पहला ही smartphone होगा जिसमें 5 cameras होंगे 2 आगे की तरफ 3 पीछे की दोस्तों ये जो 9 नंबर पर है ये हर साल धमागा करता है और वो है Apple iPhone जी हाँ 2017 में भी धमागा किया 8 8 Plus आया प्लस उसके साथ iPhone X आया या या आइपोन 10 अगले साल लाउंच होने वाला है iPhone 9 अब क्या-क्या नए features के साथ आता है क्योंकि आइफोन हर साल नए-ने features लाता है य ये जरूर देखेंगे पता नहीं कितने लोग इंडिया में excited है लेकिन worldwide बहुत लोग आइफोन खरीते हैं और आइफोन के launch के पास देखते हैं तो ये है हमारे 9 नंबर पर दोस्तों बाकी के दस्वान नंबर ऐसे नहीं है लेकिन बाकी के phones भी है जो लोग रुके हुए जै सब जो smart phones है क्या-क्या गुल खिलाते है 2018 में दोस्तों मैंने एक वीडियो किया हुआ है जिसमें मैंने कहा है कि 2018 के smart phones की feature कौन से होने चाहिए ये देखिए आप वीडियो देख सकते हैं इधर cards में तो ये features जो मैं चाहता हूँ ये नए flagships है उसमें होने चाहिए ऐसे मैं अ वीडियो में ताहिए अगले वीडियो तक